स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है भले चंगे होंगे। मैं अजीत चरण स्वागत करता हूं आपको Swami Vivekanand Institute में, है ना। तो हमने चर्चा की थी, अभी एक चर्चा हुई थी और उस चर्चा को अब आगे बढ़ाते हैं। चर्चा को आगे बढ़ाते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी की चर्चा हो रही थी। अलाउद्दीन खिलजी कैसे कैसे वो आगे का शासन चलाता है, क्या-क्या बात होती है, ठीक है। तो आती है अब अलाउद्दीन की मार्केट पॉलिसी हमने देख ली, उसका सिस्टम ऑफ गवर्निंग मैंने देख लिया। अब आते हैं एक्सपेडिशंस, यानी कि कहाँ कहाँ आक्रमण करता है, किन किन जगहों को अपने कब्जे में लेता है, किस तरह से अपने ख्वाब को वो पूरा करता है, ठीक है। तो चर्चा करते हैं एक्सपेडिशंस की। तो पहली एक्सपेडिशन वो करता है जो गुजरात और जैसल, जैसलमेर, है ना, जैसलमेर और गुजरात पर आक्रमण करता है, ठीक है। First attack of Alauddin Khilji made by Gujarat, sent by, और इसमें भेजता है किसको, दो को भेजता है, दो सेनापति, यानी उल्ग खान और नुसरत खान। उल्ग खान और नुसरत खान को अलाउद्दीन खिलजी क्या करता है, भेजता है गुजरात को जीतने के लिए, गुजरात पर कंकर करने के लिए। हम्म, ऑन द वे काटकेच खान, है ना, कंकड़ जैसलमेर, और इस तरह से जैसलमेर को जीत लेता है, रास्ते में जाते जाते जीत लेता है इन गुजरात, है ना। उल्ग, है ना, वहां पर बघेला किंग होते हैं, बघेला राज था, बघेला किंग, बघेला जगह पर बघेला किंग थे। करण जो थे उनकी डाउटर थी एक, जिनका नाम डाउटर था, डाउटर है ना, है ना, देवी कोई था, यहाँ पर नाम गलत है, कोई देवी थी, Desla Devi, escaped and the shelter. Ramchandra Dev जो थे वो कि वहीं पर थे, रामचंद्र देवा, है ना, वो थे, है ना। तो उस तरह से गुजरात पर आक्रमण होता है और गुजरात को जीतता है, है ना। तो जीतने के लिए कौन-कौन जाता है, तो उल्ग खान जाता है, और उसके बाद बहुत सारे प्लंडर वहां से होते हैं और फिर वो एक्सपेडिशन सफल होता है, ठीक है। तो आगे की बात करते हैं कि कैसे कैसे वो एक्सपेडिशन अदर करते हैं। इसी समय वो और भी कुछ एक्सपेडिशन करते हैं, जैसे एक्सपेडिशन होता है रणथंभौर पर आक्रमण करते हैं, रणथंभौर पर वो जाते हैं और वहां पर भी एक्सपेडिशन करते हैं, है ना। नुसरत खान ही जाता है और उल्ग खान ही जाता है, नुसरत खान, है ना, और नुसरत खान इस एक्सपेडिशन में मारा जाता है, Nusrat Khan killed in the leadership of Ulugh Khan, ठीक है। तो इस तरह से, है ना, in the battle of Alauddin, है ना, अटेंड, और इस तरह से नुसरत खान की हत्या हो जाती है। लेकिन आगे बढ़ती है कहानी, आगे बढ़ती है, ठीक है। आगे की चर्चा करते हैं कि क्या हुआ था। चित्तौड़ दूसरा पॉइंट था। चित्तौड़ में राजा रतन सिंह थे। कौन थे? राजा रतन सिंह।
रतन सिंह, ठीक है। तो चित्तौड़ पर आक्रमण होता है। राजपूत किंगडम था ये, रूल्ड बाय राजा रतन सिंह। यहाँ पर राजा राणा रतन सिंह या राजा रतन सिंह जो भी आप कह लें, उनके द्वारा शासन हो रहा था, है ना। चित्तौड़ के राजा वही थे। When Alauddin made attack on it, जब इस पर Ratan Singh put on the violent and क्या हुआ, चित्तौड़ का एक खासियत मैं बताता हूँ। चित्तौड़ में जब ये आक्रमण किया था अलाउद्दीन खिलजी ने, तो चित्तौड़ की जो किला थी ना, उसकी खास स्ट्रक्चर थी। उस किला पर फतह पाना बड़ा मुश्किल था, तो किला बंद कर दिया गया था, तो किला के अंदर घुसना बड़ा मुश्किल था। उसने ऐसे ऐसे अरेंजमेंट कर रखे थे कि बड़ा मुश्किल हो रहा था। फिर किसी तरह से ट्रिक से राजा रत, राणा रतन सिंह की कोई कैद करता है और उसके बाद क्या करता है, पद्मिनी उनकी वाइफ है पद्मावती जिसको कहते हैं, पद्मिनी, रानी पद्मिनी को क्या कहता है कि चाहता है कि पद्मिनी मेरे पास आ जाए, ठीक है। लेकिन इसके बाद क्या होता है कि विरोध होता है और विरोध होने के बाद रतन सिंह कैद कर लिए जाते हैं। फिर रतन सिंह को क्या करता है, छुड़ाने के लिए यहाँ से सेना जाती है, यानी यानी कि चित्तौड़ से सेना जाती है और किसी तरह से छुड़ाने की कोशिश करता है, लेकिन राणा रतन सिंह भी मारे जाते हैं। उसके बाद सीधा अलाउद्दीन आ जाता है चित्तौड़। जब चित्तौड़ आता है राज अल्लाह अलाउद्दीन खिलजी, तो रानी पद्मिनी को जौहर करना पड़ता है। जौहर यहाँ पर शब्द लिखा हुआ है, जौहर का मतलब होता है खुद को आग में जला लेना, ठीक है। तो रानी पद्मिनी क्या करती है, खुद को जौहर करती है, ठीक है, यानी कि खुद को आग में जला लेती है, ठीक है। आगे की बात करते हैं मालवा, है ना, मुल्तान और मालवा, है ना। अगला जो होता है मालवा पर अटैक करता है, मालवा, है ना। अलाउद्दीन सेंट आर्मी किसको भेजता है, तो इन उल मुल्क को भेजता है, है ना, the governor of Multan, Multan का गवर्नर बना देता है टू मालवा, है ना। तो अशुल मलिक जो होता है वो क्या करता है, अटैक करता है, ऑक्यूपाइड फोर्ट पर कब्जा कर लेता है और ये भी इसके हाथ में, यानी 1305 में अटैक पूरा हो जाता है। Alauddin made an Alauddin made an attack on Siwan, है ना, which is, हाँ उसी एरिया में पड़ता है सिवान, है ना। परमार का, का डायनेस्टी के वंशजों का शासन था वहां पर, है ना। शीतल सिंह, शीतल देव, शीतल देव के नाम से वहां राजा थे, मारे जाते हैं। अलाउद्दीन उसको कैप्चर कर लेता है और इस तरह से वो वहां पर भी एक जौहर होता है, एक औरत वहां पर भी खुद को जलाती है। इस तरह से अत्याचार उसका बढ़ते जाता है। अलाउद्दीन, अलाउद्दीन की मैं बात कर रहा हूँ, अटैक द, है ना, इस तरह से सारे जगह पर अटैक करता है, यानी कि बात करें तो सारे जो नॉर्थ इंडिया के जो राजा थे, जो राजपूत किंगडम चल रहा था, उसमें कई राजाओं पर एक्सपेडिशन करता है, जिसमें मेन हमने तीन की चर्चा कर दी। एक कर दी रणथंभौर की, दूसरी चर्चा कर दी चित्तौड़ की, तीसरी चर्चा कर दी मैंने मालवा की, चौथी चर्चा मैंने कर दी वहां की गुजरात की। तो इन सारे चर्चाओं के बाद की चर्चा आप करते हैं कि और कहां कहां बढ़ता है अलाउद्दीन खिलजी। ठीक है, तो अब आते हैं आगे चर्चा करते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी का और क्या-क्या काम होता है। ठीक है, मालवा के ड्यूरिंग मालवा अलाउद्दीन खिलजी मालवा में क्या करता है, ये अटैक तो करता ही और इसको कवर कर लेता है। ये सारे डेट से याद रखिएगा, इसका डेट्स दिया हुआ है, 308 में वो कब्जा करता है। ठीक है, इस तरह से सारे वहां पर छोटे मोटे जितने भी राजा थे सब राजाओं को कब्जे में लेते जाता है। तो कई किंगशिप को खत्म करता है अलाउद्दीन खिलजी और फिर आगे बढ़ता है, है ना। आगे बढ़ता है तो अब इसको नॉर्थ इंडिया की तरफ ध्यान जाती है, क्योंकि नॉर्थ इंडिया में ये वो चीज देखता है जो कि हिंदुस्तान में सबसे बड़ी चीज होती है, वहां की मंदिरें। वहां की मंदिरों में जो संपत्ति थी बहुत ज्यादा थी। और नॉर्थ इंडिया, साउथ इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ, सॉरी नॉर्थ इंडिया नहीं बल्कि साउथ इंडिया। नॉर्थ में तो ये सारे राजपूत को कब्जा करते ही हैं, फिर वो धीरे धीरे बढ़ता है किधर, साउथ इंडिया की ओर। तो साउथ इंडिया में इसको एक ही चीज इसकी नजर होती है, एक ही चीज पर नजर होती है, वो चीज क्या होती है, तो मंदिरों में पड़ी अथाह संपत्ति। तो ये धीरे धीरे क्या बढ़ता है, आगे बढ़ता है और नॉर्थ में एक्सपेडिशन करता है, अपने सैनिक सेनापति को भेजता है और क्या करता है, उधर आक्रमण होता है। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं कुछ ऐसे जगहों की, है ना। The Raj, the other Rajput kingdom Badaun, है ना, बदायूं का राजा जो था वो, उसकी बात कर लेते हैं, है ना। और मुरादाबाद, है ना, जोधपुर एक्सेप्टेड। ये छोटे छोटे जो राजा थे वो क्या करता, डर से इसके क्या होता है, जोधपुर वगैरह के राजा इसकी सुजनिटी स्वीकार कर लेते हैं, यानी इसके अधीन में रहना स्वीकार कर लेता है, नहीं चाहता है कि ज्यादा मारकाट हो, अलाउद्दीन खिलजी ज्यादा मारकाट करे, है ना, और सरेंडर कर देता है, ये सब के सब सरेंडर करता है, है ना। साउदर्न का after the conquest of northern, ये नॉर्दर्न जब पूरा जीत लेता है उत्तर भारत को लगभग लगभग, तो फिर एक क्या करता है, नॉर्थ के किंगडम की तरफ बढ़ता है। अलाउद्दीन खिलजी क्या करता है, नॉर्थ की तरफ मुड़ता है। Northern kingdom following the things to him to go. और इसमें मैंने बताया कि उसके पास दो चीजें थी, एक था क्या, वो जानता था कि ये है ना बहुत सारा यहाँ प्लंडर होगा क्योंकि यहाँ पर वेल्थ बहुत ज्यादा है, मंदिरों में वेल्थ वगैरह ज्यादा है, तो इस वजह से वो क्या करता है, आगे की रणनीति बनाता है। Hence quite clear that the kingdom continued the wealth, है ना, उसको पता था कि इनमें वेल्थ बहुत ज्यादा है, हाँ, और इस तरह से साउथ में भी इसका शासन होगा, पूरा शासन करेगा। और वहां से ड्यू जो ट्रिब्यूट आता है, दो कारण था, एक तो कारण था कि वहां से प्लंडर करके खूब सारा बूटी लेकर के आएंगे, दूसरा कारण क्या था कि वो चाह रहा था कि ये सब अगर मेरे अधीन हो जाएंगे तो फिर एक ट्रिब्यूट देंगे हमें, है ना। ये सारे राजा से क्या करता है, जो जो सरेंडर किया है वो सबसे टैक्स लेता था, ट्रिब्यूट लेता था। तो इस तरह से उसके पास सैनिकों के लिए ट्रिब्यूट आएंगे, सारे राजकाज चलेगा, वो स्ट्रांग शासक बनेगा। इस तरह से दो बातों को लेकर के वो साउथ की तरफ बढ़ता है। आगे की चर्चा करते हैं। देवगिरी एक जगह है, है ना, उस समय देवगिरी थी, देवगिरी की बात करते हैं। देवगिरी में वो अटैक करता है कब, 1307 यानी तेरह, 1307 में करता है। Alauddin Khilji sent army under the leadership of Malik Kafur. इस तरह कौन जाता है, इधर जाता है मलिक काफूर। ये नाम याद रखिएगा, मलिक, मलिक काफूर, काफूर के ए एफ यू आर, काफूर। तो मलिक काफूर सेनापति है और उसको भेजता है देवगिरी की तरफ अटैक करने कहता है। बघेला है ना, देवगिरी, हम्म, बघेला ऑफ गुजरात, और ये बघेला ऑफ गुजरात में take, taken shelter of Sultan near Devgiri. और ये जो किंग जो होते हैं ना, वो गुजरात में जाकर छिप जाता है, जो देवगिरी का किंग है अलाउद्दीन के डर से, ठीक है। And Khilji wanted daughter of, और उसकी बेटी को चाहता है कि मेरे पास आए, है ना, बघेला किंग, है ना, जिस बेटी का नाम है, बघेला किंग की बेटी का नाम है देवल देवी, देवल देवी, देवाल देवी को बुलाता है, देवाल देवी को बुलाता है, है ना, देवी को बुलाता है, है ना। कौन बुलाता है, अलाउद्दीन खिलजी। तो हैंड ओवर कहता है कि अपनी बेटी को हैंड ओवर करो। मलिक काफूर ऐसा घोषणा करता है और सुल्तान डिमांडेड, है ना, कि सुल्तान ने डिमांड किया है, है ना, बट लेटर ही रिफ्यूज्ड, और ऐसा करने से वो मना करता है। हेंस मलिक कपूर क्या करता है कि उस पर आक्रमण करता है और क्या करता है, सबड्यूज द करण, अ, बघेला, और उसको मारता है, खत-, कत्ल करता है, herself and move to Devgiri, और उसको कत्ल करके वो खुद लौट जाता है। तो इस तरह से लेकर के उसकी बेटी को आता है, है ना, Baghela and his daughter Devalgiri sent to Delhi, और दिल्ली उसकी बेटी को भेज देता है किसके पास, तो देवी उसकी बेटी को भेजता है किसके पास, तो उसकी बेटी को भेजता है अलाउद्दीन खिलजी के पास, ठीक है। तो अलाउद्दीन के खिलजी के पास भेज देता है। आगे की बात आती है मलिक कपूर, हाँ, Ramchandra Deva then accepted the suzerainty, और कुछ और राजा जो होते हैं, है ना, वो क्या करते हैं कि इस तरह से दहशत भरा माहौल देख करके बहुत सारा लोग क्या करते हैं कि उसकी सिजुनिटी स्वीकार कर लेते हैं, जिसमें आती है बात रामचंद्र देव की, वो भी एक राजा होते हैं जो कि एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है, उसकी सिजुनिटी। एंड है ना, Khilji and remained his फ्यूडेटरीज। अब ये क्या हो गया, बहुत सारा इसका फ्यूडेटरीज हो गया है, छोटे छोटे शासक हो गया। शहीबुद्दीन उमर, है ना, Khilji was the last heir of the Khilji Khurj Khan, है ना। तो Khilji was the legal heir of the Khilj Khan. Khilji क्या था, खिलज खान का उत्तराधिकारी था, है ना, शहीबुद्दीन उमर का बे-, बेटा था, है ना। ये वो इंफॉर्मेशन देना है, सिक्स ईयर्स ओल्ड। अब ये तो आगे की कहानी आती है, अब यहाँ से शुरू होती है नेक्स्ट, नेक्स्ट कहानी। तो इस तरह से ये पूरा साउथ में भी प्लंडर करता है और धीरे-धीरे इसका शासन चलता है वहां तक, ठीक है। यानी अब अलाउद्दीन खिलजी एक बहुत बड़ा नाम बन गया था, ठीक है। तो इस तरह से अलाउद्दीन खिलजी सेंट, आगे क्या करता है, Alauddin Khilji sent Malik Kafur to attack Telangana, और आगे बढ़ाता है मलिक कफूर को तेलंगाना भेजता है। फिर रुद्र, प्रताप रुद्र वहां के थे, ट्राई टू डिफीट, कोशिश एक बार लड़ने की करते हैं, लेकिन वो क्या करता है, defeat the forces of Alauddin Khilji. तो वहां पर थोड़ी देर के लिए वो हराता है अलाउद्दीन खिलजी के एंड फेल्ड, लेकिन बाद में हार माननी पड़ती है। Then said for the peace और सीजनिटी वो भी स्वीकार कर लेते हैं। यानी तेलंगाना में जब अटैक होती है, यानी तेलंगाना में क-, जाता है मलिक कफूर, तो मलिक कफूर तेलंगाना के राजा को सीजनिटी के अंतर्गत ले लेता है, यानी कि वो इसकी अधीनता स्वीकार कर लेते हैं। तो इस तरह से देखा आपने कि कैसे कैसे वो साउथ की तरफ बढ़ा। अब आगे की बात करते हैं, एक है द्वार समुद्रम, ठीक है, द्वार समुद्रम भी एक जगह है। ये बात आती है 1311 की, है ना। 1311 में क्या होता है, अलाउद्दीन खिलजी क्या करता है, सेंट मलिक कफूर को भेजता है कहाँ, तो अगेंस्ट द होसले, होयसाल, होयसाल के खिलाफ, जो देव समुद्र, देव समुद्रम के नाम से जानता है, वहां उसके खिलाफ एक्सपेडिशन के लिए कफूर को भेजते हैं। Kafur at first reach Devagiri, पहले तो देवगिरी पहुंचता है and got much needed, need, much need help to Ramchandra Deva, और इस तरह रामचंद्र देवा उसके जो सुजनिटी होते हैं उसकी सहायता भी लेता है मलिक कफूर। और फिर क्या करता है, in the form of supply of arms, उससे क्या लेता है, आर्म्स लेता है, फूड लेता है और सोल्जर लेता है। यानी इसकी पॉलिसी अब क्या होती है कि अब साउथ की तरफ जाने के लिए अपने आर्मी उधर नहीं उतनी दूर, दूर तक दौड़ाता। अब क्या करता है, तो उसके सिजनिटी में जो शासक है उसी के पैसे उसी की आर्मी से आगे एक्सपेडिशन करता है, ठीक है। तो आगे की बात आती है, ही then proceeded to द्वार समुद्रम, है ना, द्वार समुद्रम पहुंचता है, और which was the ruled by the Veer Bal Ballah third, Veer Ballah third वहां पर राजा होते हैं, वो शासन कर रहे होते हैं वहां पर, है ना। वीर बल्लाह वाज वार एक्सपेडिशन, और पांड, और उस समय वीर बल्लाह पांड्या किंग से लड़ते रहता है, ठीक है। ऑन द हियरिंग, और ये सुनता है कि मुस्लिम आ रहे हैं, मुस्लिम इन्वेजन हो रहा है, ही his capital he once return back, और वो लड़ने के लिए पाल, पाल, पांड्याज से छोड़ करके, यानी वीर बल्लाह जो होते हैं पांड्याज से लड़ना बंद करके, वो को पता जब चलता है कि मुस्लिम इन्वेडर्स आ रहे हैं तो लड़ने के लिए इधर आता है। फिर क्या होता है, है ना, Veer Ballala third realize that the strength of Alauddin army and sued for peace. और इस तरह से उसकी आर्मी की शक्ति को देख करके, यानी अलाउद्दीन अलाउद्दीन खिलजी की आर्मी की शक्ति को देख करके क्या करते हैं कि ए, वीर बल्लाह जो होते हैं वो रियलाइज करते हैं कि भलाई इसी में है कि सीजनिटी स्वीकार कर लो। तो वो क्या करते हैं, सीजनिटी स्वीकार करते हैं, स्यूड फॉर द पीस, है ना, and accept the suzerainty of Alauddin Khilji, है ना, अलाउद्दीन खिलजी का एक्सेप्ट कर लेते हैं। Agree to pay the tribute, और जो ट्रिब्यूट मांगा था अलाउद्दीन अलाउद्दीन खिलजी ने उसके उसको एक्सेप्ट कर लेता है। उसके बाद मन, है ना, मधुर there was there followed the war succession between the two brothers. और एक आगे एक और राजा की कहानी होता है मधुरुला। मधुरुला एक जगह है जहां दो भाई आपस में लड़ते रहते हैं, है ना, दो भाई आपस में, जिसका नाम था वीर पांड्या, और in the Pandya kingdom, Pandya kingdom में दो भाइयों के बीच में लड़ाई होती रहती है। They perform the the former was defeated by fled away, और इस तरह से पहला भाग जाता है Malik Kafur, then present to the south to surrender, और दूसरा जो पांड्या किंग होता है उसको सरेंडर करवाता है। और फिर क्या होता है, कफूर प्रोसीड टू मदुरई, और इस तरह से मदुरई में वीर पांड्याज के खिलाफ वो आगे बढ़ता है, है ना। In fear he could not be traced by Malik Kafur, a lot of bestie into the hands of the Malik Kafur. और वो नहीं चाहता था कि मैं मलिक कफूर से लड़ पाऊंगा, तो इसीलिए वो क्या करता है कि बहुत सारा गिफ्ट उपहार दे करके सरेंडर कर देता है। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि कैसे अलाउद्दीन खिल अलाउद्दीन खिलजी बढ़ते जाता है, अपनी सेना आगे भेजता है, अपने सेनापति आगे भेजता है, और सेनापति के जरिए नॉर्थ इंडिया में ही नहीं साउथ इंडिया की तरफ भी बढ़ता है। ठीक है, तो ये सारे इंपॉर्टेंट इन्वेजन है जो साउथ इंडिया के इन्वेजन थे। मैंने दोनों तरफ की चर्चा कर दी, नॉर्थ इंडिया में वो कहाँ कहाँ इन्वेड किया, साउथ इंडिया में कहाँ कहाँ इन्वेड किया, है ना। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आप नोट्स बना लेंगे। नेक्स्ट आता आता है बात, है ना, अब आती है कि कैसे कैसे अलाउद्दीन खिलजी का अंत होता है, यानी कि हर एक दिन होता है जिसका धीरे धीरे उसका शाम ढल जाता है। तो अब अलाउद्दीन खिलजी की ढलती हुई शाम की कहानी आगे आते हैं। कहते हैं शिशाबुद्दीन उमर, है ना, इस नाम को लेते हैं। एक कहानी आती है जब अलाउद्दीन खिलजी का लास्ट टाइम आता है, यानी 1316 में अलाउद्दीन खिलजी हटता है, ठीक है। दाऊ खिर्ज खान, खिर्ज खान जो कि उसी के साथ था, द एल्डेस्ट खिर्ज खान जो था eldest son of the Alauddin Khilji. Alauddin Khilji का बड़ा बेटा का नाम खिर्ज खान था। खिर्ज खान को नियत से खिर्ज खान को ही दल-, दिल्ली सल्तनत पर आना चाहिए था, लेकिन वाज द लीगल हेयर, और उसको लीगली राइट था कि वो थ्रोन को, दिल्ली को कब्जा करे। मलिक कफूर जो सेनापति था वो ऐसा नहीं चाहता था, अपोज हिज सक्सेशन, है ना, वो ऐसा नहीं चाहता था कि खिर्ज खान बने, है ना, एंड शादी खान, ये दोनों को नहीं चाहता। The second son of the Alauddin Khilji were blinded, और ये दोनों को क्या करता है, खिर्ज खान को मलिक कफूर और सादी खान दोनों बेटों को अंधा कर देता है। फिर मलिक कपूर क्या करता है, the six years old son of Alauddin Khilji named Shashi, Shahi Shihabuddin Umar. Shihabuddin Umar एक दूसरी रानी जो होती है उसका बेटा होता है सिसाबुद्दीन उमर, जो कि मात्र छह साल का होता है उस वक्त। तो छह साल के सिसाबुद्दीन उमर को, जो कि, अ, जीतल, जीतल था, name of the queen, queen का नाम जिसकी उसकी माता का नाम जीतल था, उसका बेटा होता है was placed on the throne. और ये उम, कौन, तो मैंने चर्चा किया है मलिक कफूर। मक-, मलिक कफूर उसको राजा बना देता है। दिल्ली का राजा मलिक कफूर किसको बनाता है, शिशाबुद्दीन उमर। यानी कि एक टाइम लिख लीजिए, शिशाबुद्दीन, शिशाबुद्दीन बुद्दीन उमर, उमर यू एम ई आर, है ना। शिशाबुद्दीन इसके फादर का भी नाम था अलाउद्दीन खिलजी का, और शिशाबुद्दीन मसूद उसका नाम था। और बेटे का नाम क्या रखा था, जो नई रानी का बेटा था उसका शिशाबुद्दीन उमर रखा था। तो शिशाबुद्दीन उमर मात्र छह साल का था, ठीक है। तो जो म-, अ, मलिक कफूर जो आर्मी हेड था उस समय, जो लड़ता था, तो मलिक कफूर ने क्या किया कि शिशाबुद्दीन उमर को उन दोनों बड़े बेटों की आंखें फोड़ दी और शिशाबुद्दीन उमर को घोषित कर दिया राजा। क्यों घोषित किया है राजा? क्योंकि वो उसके बिहाइंड में मलिक कफूर खुद शासन चला रहा था, तो खुद शासन करने के लिए मलिक कफूर ने ऐसा किया, है ना। Power is in the hand of Malik Kafur. पूरा शासन किसके हाथ में था? Malik Kafur. Mubarak Shah was also impose, imprisoned, और मुबारक शाह को क्या किया था? जेल में डाल दिया था। Mubarak Shah made appeal to the bodyguard. Mubarak Shah कौन था? तो मुबारक शाह अलाउद्दीन खिलजी का भाई था, ठीक है। तो उसको जेल में डाल दिया था। तो मुबारक शाह जब जेल में था तो उसने अपने कैदियों को कन्विंस किया। कन्विंस करने के बाद उसने कहा क्या कि तुम क्या करो, अपने बॉडीगार्ड को, जो अप-, उस, जो बॉडीगार्ड थे मलिक कफूर के, उसको कहा क्या कि तुम मलिक कफूर को मार डालो, ठीक है। तो उसकी बातों में सब आ गया और फिर मलिक कपूर की हत्या हो जाती है। तो अब कौन रह जाता है? तो मुबारक शाह रह जाते हैं। अब कैद से छूट जाता है कौन? मुबारक शाह, है ना, मुबारक शाह, मुबारक शाह छूट जाते हैं, ठीक है। मुबारक शाह छूटते ही क्या करते हैं? मुबारक शाह छूट जाता है और फिर कमांड, कमांड यानी दिल्ली का जो सल्तनत का कमान जो होता है शिसाबुद्दीन को जो देख रेख करने की जिम्मेवारी कौन लेता है? तो मुबारक शाह लेता है। तो मुबारक शाह जैसे ही आता है विद इन टू मंथ, टू, दो मंथ के भीतर, है ना, क्या करता है, दो मंथ के शासन काल में ही क्या करता है, वो ब्लाइंड कर देता है। किसको? मुबारक शाह ब्लाइंड करते हैं, शिसाबुद्दीन उमर को अंधा बना देता है। और फिर क्या करता है, देन ग्वाल, वो क्या करता है, ग्वालियर, हाँ, then fort of the Gwalior at the, और उसको ग्वालियर के फोर्ट में कैद कर देता है, किला में कैद कर देता है। एंड डिक्लेयर हिमसेल्फ सुल्तान, और खुद को दिल्ली का सुल्तान, यानी लास्ट शासक कहें तो दो हज़ार सोलह, दो, तेरह सौ सोलह से तेरह सौ बीस की जो शासन रहती है, इसमें शिसाबुद्दीन मात्र दो महीने के लिए बनता है, छत्तीस दिन के लिए शायद बनता है, जब थर्टी सिक्स डे होगा हमारे ख्याल से। और उसके बाद क्या आता है कि थर्टी सिक्स डे ही होता, पूरा दो महीने नहीं था, थर्टी सिक्स डे ही था। और उसके बाद कौन आता है, तो मुबारक शाह आता है। मुबारक, मुबारक शाह, S H A H, Mubarak Shah. तो मुबारक शाह अब शासक बन जाता है, यानी ये डेट है किसका, मुबारक शाह का। डेट कौन सा है, तो तेरह सौ सोलह से लेके तेरह सौ बीस, यानी थर्टीन हंड्रेड सिक्सटीन से थर्टीन हंड्रेड ट्वेंटी तक किसका शासन चलता है, तो मुबारक शाह का चलता है। He tried to win the um, favor and could not uh, could put him to uh, the trouble, है ना, the position, interest the उलेमा। अब ये क्या करता है, अब ये उलेमा वगैरह को भी ग्रांट दे देता है। जो जो उलेमा, उलेमा कौन चला रहे थे, तो खलीफा वगैरह चलाते, उस सबसे रिश्ता बनाता है। रिसीव्ड द जागीरदारी सिस्टम, रिवाइव करता है, जा, जागीरदारी सिस्टम को फिर से नया देता है उसमें, है ना। ये जब आता है तो बहुत सारा काम करता है, जो जितना सेंट्रलाइज पावर उसने जो बनाया था अलाउद्दीन खिलजी ने, इस सब पावर को ढीला कर देता है। कारण क्या होता है, मुबारक शाह बड़ा ऐशो आराम की जिंदगी में मस्त हो जाता है, है ना। वो, वो सब जो अलाउद्दीन खिलजी कर रहा था वो करने लगता है, लेकिन ये उसके उल्टा कर देता है। करता क्या है, ढीलापन आ जाता है। इस वजह से क्या होता है कि ये इसमें ये क्या कहता है, बहुत सारा जो कैदी बनाया था अठारह हजार, है ना, उस सबको क्या करता है, पॉलिटिकल प्रिजनर थे अलाउद्दीन खिलजी के टाइम में, सबको आजाद करता है। इस तरह से फिर इसके टाइम में होता क्या है कि जब इस सबको आजाद करता है और खुद मस्त हो जाता है, राजकाट पाट को छोड़ करके ऐश आराम की जिंदगी में तल्लीन हो जाता है, कौन, तो मुबारक शाह। तब क्या होता है, इसके उल्टा हो जाता है, इसको लूज कैरेक्टर समझ करके सब इस पर ध्यान नहीं देना चलते हैं, ठीक है। Himself in the gratification of sensual pleasure, ये शब्द याद रखिए, सेंसुअल प्लेजर मतलब अय्यासी की जिंदगी जो जीता है उसको सेंसुअल प्लेजर कहते हैं, ठीक है। द मैटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, और इस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन ढीला पड़ता है, वीक पर्सनालिटी का मुबारक शाह घोषित होता है कि इसकी पर्सनालिटी वीक है, अनफिट है, ये सही नहीं है, इस तरह से जाता है। तो जो जो ट्रिब्यूट आ रहा था, जो लोग दे रहे थे, जैसे साउथ से जो राजा जो यूनिटी स्वीकार किए थे, वो सब धीरे धीरे वायलेट होते हैं। और फिर क्या होता है, इसके अगेंस्ट कोई सुनता नहीं है और सुल्तान डिक्लेयर्ड, धीरे धीरे सुल्तान हटता है। Mubarak Shah himself advance against Devgiri, Devgiri के विरोध होता है, देवगिरी के लोग इसके विरोध में खड़े होते हैं, है ना। हरपाल देवा वाज काउट, हरपाल देवा को पकड़ता है, उसकी हत्या करता है मुबारक शाह। फिर भी क्या होता है कि इसके खिलाफ ज्यादातर लोग नाराज ही रहते हैं, है ना। लेटर मलिक शाह, मलिक शाह यानी मलिक या एकाई डिक्लेयर्ड, और बाद में एक और राजा आता है जिसका नाम है मलिक यक यकलाकी, मलिक यकलाई डिक्लेयर हिमसेल्फ इंडिपेंडेंट। और इसमें से एक और शासक होता है जो कि उसी के सेना में से होता है, वो इंडिपेंडेंट घोषित करता है। और सिसाबुद्दीन, है ना, टाइटल ऑफ सिसाबुद्दीन, खुद को सिसाबुद्दीन के टाइटल से इंडिकेट करता है। और इस तरह से इसको एक जो मुबारक शाह होता है उसका अंत होता है। मुबारक शाह का अंत करके कुछ दिन के लिए ये जो नाम मैंने लिखा यकलाकी खान, यकलाकी खान जो नाम लिया, यकलाकी खान कुछ दिन के लिए बनता है और धीरे से फिर इस डायनेस्टी खत्म हो जाती है। यानी इसके बाद ये डायनेस्टी का अंत होता है और इसके बाद नेक्स्ट डायनेस्टी आती है जिसकी चर्चा हम करने जा रहे हैं, और वो है, वो अगली क्लास में हम चर्चा करेंगे, ठीक है। तो इस तरह हमने देखा कि कैसे कैसे खिलजी डायनेस्टी चली। अब थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं इसमें से पूछे जाने वाले कुछ क्वेश्चन पर, ठीक है। अब क्वेश्चन को देख लीजिए किस तरह का क्वेश्चन आएगा। इस डायनेस्टी में ज्यादातर स्टूडेंट, ज्यादातर जो क्वेश्चन होंगे वो प्रश्नों का सिलसिला ऐसा होगा कि वो ज्यादातर क्वेश्चन ज्यादातर इर्द गिर्द में होगा, किसके, अलाउद्दीन खिलजी के इर्द गिर्द। तो अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन की चर्चा मैं कर लेता हूं, है ना। What was the हाँ, what is the entrance gate of Qutubuddin, what is the entrance gate of Qutub Minar called? Qutub Minar का एंट्रेंस गेट यानी जहां से हम कुतुब मीनार में प्रवेश करते हैं वो वाला दरवाजा क्या कहलाता है? तो उसको कहते हैं अलाई दरवाजा, ए एल ए आई दरवाजा, D A R W A Z A, ठीक है। तो अलाई दरवाजा के नाम से जानते हैं, ठीक है। Who built अलाई दरवाजा? तो इसका आंसर है ए खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, K H I L J I, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी ने बनाया था, है ना। Which sultan of Delhi was ignorant to Shariat? शरीयत को कौन अवॉइड किया था? तो इसका जवाब मैंने दे दिया था कि जो शरीयत था, जो उलेमा था, है ना, जो वहां के खलीफा थे, सबको, जो अमीर थे, सबको अवॉइड करते हुए अकेला चल रहा था, वो कौन था? अलाउद्दीन खिलजी के एल जे आई, ठीक है। अगली बात आती है, in whose region, in whose region where the Mongol attack maximum. Mongol सबसे ज्यादा, हमने बहुत चर्चा किया मंगोल के बारे में, तो मंगोल अलाउद्दीन खिलजी के टाइम में ही सबसे ज्यादा अटैक किया था खिलजी। अगला क्वेश्चन है, who, who led the title of Yasmin खिलाफ खिलाफत, है ना। तो ये भी कहां से आती है बात? तो अलाउद्दीन खिलजी, सारा आंसर है खिलजी से, है ना। आगे हु वाज, क्यों खिलाफत? क्योंकि वो उलेमा की बात नहीं मान रहा था, ठीक है। Who was called himself the Sikandar Shahi? तो अलाउद्दीन खिलजी, इसका भी एक खिलजी, ठीक है। आगे which was, which sultan of Delhi wished to find the religions, wished to find a new religion of religion but was wondered otherwise by the ulema. तो ये अलाउद्दीन खिलजी की तो बात हो रही कि ये मान नहीं रहा था उलेमा की बात को, ठीक है। Who abolished the किस्मत कोही कोठी, है ना। Who abolished, abolished किसने हटाया था? एबोलिश्ड किया था अलाउद्दीन खिलजी ने ही एबोलिश्ड किया था, ठीक है। What was किस्मत कोठी? किस्मत कोठी क्या थी? तो वो उसमें रखा जाता था सबको, मतलब कि खजाने को रखा जाता था, ठीक है। तो इस तरह से बात आती है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, है ना। Who made the appointment of Mustafis? मुस्ताफिस क्या होता था? तो मुस्ताफिस वो होता था जो जिसमें क्या कहते थे कि अपॉइंटमेंट ऑफ मुस्ताफिस। मुस्ताफिस क्या होता था? तो ए एग्जामिनर होता था, कंट्रोलर होता था, मार्केट कंट्रोलर। तो मार्केट कंट्रोलर कौन लगाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने लगाया था। चलो ठीक है। सुपरिटेंडेंट जिसको हम कहते थे, सुपरिटेंडेंट ऑफ मार्केटिंग क्या होता था? अलाउद्दीन खिलजी के टाइम में था। नेक्स्ट है name the king of Delhi Sultanate who had colonial इंटेंशंस, है ना। एक ऐसा सल्तनत के नाम के बताइए शासक का जिसका इंटेंशन कॉलोनी बनाने का था, यानी अपना कॉलोनी, यानी कई जगह कॉलोनी इसका चले, जैसे कि सिकंदर का चलता था, तो ये यही था। तो अलाउद्दीन खिलजी यही तो घोषित किया था कि मैं विश्व विजेता बनूंगा, ठीक है। तो इसी का कॉलोनियल इंटेंशन था। Name the Sultan of Delhi who levied अवाब, यानी हाउस टैक्स लगाया था, ये भी एक खिलजी ही लगाया था, है ना। उसके बाद name the sultan who, sultan of Delhi who started the practice of issuing Parwa Naviz. Parwa Naviz जो था वो भी इसने ही लगाया था, है ना। दिल्ली सेटलमेंट, है ना, परवा नवीज होता था, है ना, तो सुल्तान ने लगाया था, है ना। What did mean by Parwa Naviz? Parwa Naviz का मतलब होता था कि एक टैक्स होता था वो देना पड़ता था, ठीक है, उसको कहते थे परवा नवीज। यानी परवा नवीज के क्या कहें तो टैक्स नहीं होता था, बल्कि एक चिट्ठी होती थी, खर्च करने जो भी टैक्स जो भी खर्च होते थे ना उसके लिए एक चिट्ठी बनती थी। चिट्ठी मतलब इस तरह से जैसे राजकाज में कुछ खर्च करना है तो परवा नवीज में क्या होता था, पूरा डिटेल लिखा लिखा जाता था परवा नवीज में कि कौन सा खर्च कहाँ होना है। तो, तो परवा नवीज सिस्टम जो लगाया था यही लगाया था। परवा नवीज एक डिटेल होता था, एक लिस्टिंग होती थी। What is परवा नवीज? तो यही अलाउद्दीन खिलजी ने लगाया था, ठीक है। परवा नवीज, ये नाम लिख लीजिएगा, परवा नवीज, ठीक है। आगे की बात करें, what was the actual name of the Alauddin Khilji? तो अली गुरसुप यहां पर लिख लिखा हुआ है ना, यही इसका असली नाम था। Who was abolished zamindar, who who was who abolished zamindari in the Khalsa land? Khalsa land से जमींदारी किसने हटाया था? जमींदारी क्या होता था? तो एक टैक्स होता था, उसको हटा दिया, इसने कब्जे में ले लिया था, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी ने। Who prohibited the prostitution, इसने प्रोस्टिट्यूशन बंद किया था। यानी सारे क्वेश्चन अलाउद्दीन खिलजी से है, है ना। Who created the post of Nazir, Nazir का पोस्ट यानी सुपरिटेंडेंट ऑफ द मर्चेंट कौन होता था, इसी ने क्रिएट किया था बाजार को देखने के लिए। Who was the who built the Mahale Hazrat Satun, जो कि एक हजार पिलर का बना हुआ महल था, इसी ने बनाया था, ठीक है। What was the name of the first grade of the Alauddin Khilji, first grade of horse of Alauddin Khilji period? क्या रेट होता था अलाउद्दीन खिलजी के टाइम में अच्छे घोड़े की? अच्छे घोड़े की रेट होती थी किसमें? तो वो टांका होता था, चांदी का सिक्का होता था, जो कि 100 से 120 सिक्के होते थे अच्छे घोड़े के, ठीक है। नेक्स्ट, हु इंट्रोड्यूस दाग, दाग घोड़े पर लगाने की परंपरा किसने शुरू की? तो दाग भी लगाने की परंपरा अलाउद्दीन खिलजी ने ही शुरू किया था। ठीक है, किस लिए दाग लगाता था? दाग इसलिए लगाता था कि कहीं किसी के साथ घोड़ा मिक्स हो गया तो कैसे पता चलेगा कि उसका घोड़ा कौन सा है, तो इसीलिए एक मुहर लगा देता था गर्म करके घोड़े पर, जिससे घोड़े के शरीर पर निशान बन जाता था। ठीक है, तो उसको कहते थे दाग। Who introduce the regular muster of army, muster क्या होता था? तो आर्मी को बार बार सामने आकर के खड़ा करवाता था, तो उसको मस्तर कहते थे। तो रेगुलर मस्तर करवाता था, कितने आर्मी हैं तो सब खड़े हो जाओ, है ना। तो इस तरह से इसी ने मस्तर की परंपरा भी शुरू की थी। ठीक है, समझ आ रही बात? तो ये सारे क्वेश्चन अलाउद्दीन खिलजी से रिलेटेड ही हैं। ठीक है, तो हमने चर्चा कर दिया स्टूडेंट सारे चैप्टर्स की, है ना। फिर हम लेकर के आते हैं अगली डायनेस्टी की चर्चा करेंगे, है ना। अब इसके बाद आएगी तुगलक डायनेस्टी, तुगलक डायनेस्टी के बाद फिर आएगी सैयद डायनेस्टी, सैयद डायनेस्टी के बाद फिर आएगी लोदी डायनेस्टी। तो इस तरह से धीरे धीरे हमारा दिल्ली सल्तनत का पूरा डायनेस्टी खत्म होगा। तो स्टूडेंट बने रहें, देखते रहें, अगले लेक्चर फिर लेकर के आते हैं। टेक केयर ऑफ सेल्फ, स्वस्थ रहें, अच्छे रहें। धन्यवाद।